Hum To Poochenge में अगले आधे घंटे डिबेट नंबर दो, Shakurbasti पर गरीब जंग।
जहां भी झुग्गी तोड़ी जा रही है वहां rahul gandhi को जैसे तोड़ना शुरू होगा, rahul gandhi को वहां बुलाओ, मैं नहीं तोड़ने दूंगा। ठीक है, एक नहीं तोड़ने दूंगा। अब मैं आपकी मदद करूंगा, संसद में उठाऊंगा, आप घबराओ मत।
rahul gandhi जी अभी बच्चे हैं, उनकी पार्टी ने शायद उन्हें बताया नहीं कि रेलवे केंद्र सरकार के अंडर आती है, दिल्ली सरकार के नहीं।
ये देश के बड़े नेताओं की बयानबाजी है। इस बयानबाजी के लिए उन्हें पुख्ता जमीन भी मिल गई है। दिल्ली के Shakurbasti में रेलवे की जमीन पर बनी सालों पुरानी झुग्गियों पर बुलडोजर चला दिया गया। इतनी ठंड में हजारों लोग बेघर हो गए। आरोप है कि इस कार्रवाई की वजह से एक बच्ची की मौत भी हो गई।
यहाँ पे भगदड़ हो रही थी, बच्चे के ऊपर कोई सामान गिर गया था, उसमें बच्चे दब गई थी, वो उसमें मर गया। उसको हमने हॉस्पिटल लेकर गए, वहाँ हॉस्पिटल में डॉक्टर ने इसको कह दिया ये मतलब डेथ कर चुकी हैं।
As per report from Northern Railway, the child alleged to have died during the encroachment removal drive had expired much before the encroachment removal had commenced.
एक बच्ची की मौत हो गई, लेकिन अब यहाँ सवाल गरीबों को इंसाफ दिलाने का नहीं रहा। शनिवार रात यहाँ केजरीवाल पहुंचे, अधिकारियों को निलंबित किया और सोमवार को यहाँ का नजारा बेहद हैरान करने वाला था। पार्टियां अपने अपने झंडे टोपी के साथ यहाँ मजमा लगा चुकी थी। असम दौरे से वापस लौटे कांग्रेस उपाध्यक्ष rahul gandhi भी यहाँ पहुंचे। यहाँ कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच खुद को गरीबों का रहनुमा साबित करने की होड़ लग गई थी। गरीबी, मौत और इस सियासत के बीच Hum To Poochenge, Kya Delhi Main Shakurbasti walon ka madadgaar banne ki siyasi jang गरीबों का मजाक है?
हमारे आज के सवाल को ध्यान से सुनिए और अपने जवाब हमको भेजिए कि Kya Delhi Main Shakurbasti walon ka madadgaar banne ki siyasi jang गरीबों का मजाक है? अगर आपको लगता है हाँ तो आईबीएन सेवन स्पेस देकर वाई लिखिए, नहीं के लिए आईबीएन सेवन स्पेस देकर एन लिखिए। अपनी राय 51818 पर एसएमएस करें। हैशटैग HTP और हैशटैग दिल्ली पुअर politics के जरिए भी ट्वीट कर कर अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। आईबीएन खबर के फेसबुक पेज से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। हम आपको बता दें कि दिल्ली हाई कोर्ट में भी इस मामले पर आज सुनवाई हुई। कोर्ट ने रेलवे को इस मामले में जमकर लताड़ा। कोर्ट ने Shakurbasti में हुई कार्रवाई को अमानवीय तक करार दे दिया। कोर्ट ने दिल्ली सरकार, रेलवे और दिल्ली पुलिस को नोटिस भी जारी किया है। रेलवे के जीएम और दिल्ली पुलिस कमिश्नर को इस पूरे मामले में बुधवार को हलफनामा देना है। इस पूरे मुद्दे पर अब बातचीत के लिए इस वक्त हमारे साथ जो मेहमान जुड़ रहे हैं उसमें BJP के स्पोक्स पर्सन संबित पात्रा पहले से मेरे साथ हैं।
आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता आदर्श शास्त्री हमारे साथ जुड़ रहे हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता अनिल भारद्वाज साहब मेरे साथ हैं, जेडीयू के नेता अजय आलोक हमारे साथ जुड़ रहे हैं और दिल्ली के पूर्व मुख्य सचिव ओमेश सैगल साहब मेरे साथ हैं। 45-45 सेकंड का वक्त ओपनिंग रिमार्क्स के लिए शुरुआत करना चाहूंगा। संबित पात्रा, मैं आपसे, रेल मंत्रालय आपका, सरकार आपकी, हाईकोर्ट की फटकार साफ तौर पर यह कहती है कि रेलवे को मानवतापूर्ण व्यवहार करना चाहिए था, ठंड में कम से कम इस तरीके से अतिक्रमण हटाने के ये बहाने जायज नहीं थे। आपका जवाब 45 सेकंड में।
नहीं, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं और मैं इस बात से सहमत हूं। चाहे मैं किसी भी पार्टी का प्रवक्ता हो सकता हूं, मगर रेलवे को इस प्रकार की कार्यवाही नहीं करनी चाहिए थी जिसमें कि ठंड के मौसम में लोगों को बाहर सोना पड़े। ये, ये बहुत ही कष्टदायक सिचुएशन होती है। मगर दो तीन टेक्निकल पॉइंट मैं आपको बताऊं। एनजीटी कोर्ट का ऑर्डर था, एनजीटी कोर्ट के ऑर्डर ने इस पे कि आपने रेलवे सेफ्टी जोन को बिना माने हुए यहां 15 मीटर की दूरी पे लोग क्यों बसे हुए हैं, उनका जान खतरा में क्यों है और रेलवे भी खतरे में क्यों है, आप इनको इवैक्यूएट करिए वरना 5 लाख रुपए का जुर्माना दीजिए। कोर्ट के अंतर्गत रेलवे ने यह काम किया। दो बार पहले नोटिस मार्च के महीने में और सितंबर के महीने में दी गई थी। मगर जिस प्रकार राजनीति हो रही है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के द्वारा, ये वांछनीय नहीं है, ये उचित नहीं है और ये बिल्कुल ऐसे राजनीति नहीं हो।
ठीक, 45 सेकंड। आप सब, सब अवांछित है, आप लोग झुग्गी झोपड़ी झोपड़ी तोड़ दें वो ठीक है। ये क्या बात हुई, आप लोगों ने झुग्गियां तोड़ दी। संबित पात्रा में आऊंगा आपसे, क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे हम इस ब्रेक के, जब हम सबसे पैनलिस्ट से एक बार जोड़ लूं। अजय आलोक, आप तो दिल्ली से दूर बैठे हैं पटना में, लेकिन दिल्ली की तस्वीरें आज देश की तमाम टीवी चैनल्स पर dinbhar छाई रही, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो चाहे वो कांग्रेस हो, इस मामले को भुनाने की भरपूर कोशिश करती रही। क्या कहेंगे आप अजय आलोक?
मेरा बस ये कहना है सुमित जी कि Shakurbasti में रहने वाले डायस्पोरा कौन थे? क्या ये ऐसे लोग थे जिनकी रात में अगर आप घर तोड़ दीजिए तो वो कोई होटल या गेस्ट हाउस में जाके रुक सके? नहीं, ये सारे गरीब लोग थे जिनके पास कोई आशियाना नहीं था। असंवेदनहीनता की ये इंतहा है कि आप रात में जाके उनको डिस्टेबलाइज करते हैं और अगले दिन आप आके इसको कहते हैं कि हम तो दो बार से नोटिस दे रहे थे। नोटिस देने से नहीं, पुनर्वास भी देखा जाता है और दिल्ली पुलिस भी इसमें सहयोग कर रही थी और दिल्ली पुलिस जो दिल्ली सरकार के में भी काम कर रही है, एक बार भी उसने सोचा नहीं कि सरकार को इसकी जानकारी दें। तो स्वाभाविक है हाईकोर्ट ने जो फटकार लगाई है वो कहीं ना कहीं से जायज है। संबित जी जी इसको मान रहे हैं। हम जरूर ये उम्मीद करते हैं कि आगे भविष्य में ऐसा ना होगा ताकि गरीब लोगों को दिक्कत ना हो, क्योंकि सरकार की तरफ से ये मैसेज नहीं होना चाहिए कि हम गरीबों के लिए नहीं बने।
जी जी ठीक है, 45 सेकंड। आदर्श शास्त्री, आम आदमी पार्टी के स्पोक्स पर्सन, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, ये इल्जाम बार बार लग रहा है आपकी पार्टी के ऊपर भी कि जिस वक्त शनिवार की दोपहर में डिमोलिशन का काम चल रहा था, वहां पर आपके अपने नेता, आपके अपने विधायक सत्येंद्र साहब मौजूद थे, उनकी आंखों के सामने हुआ, तब सरकार ने रुकवाने की कोई कोशिश नहीं की। देर रात को मुख्यमंत्री गए और उन्होंने इस पूरे मामले को पॉलिटिसाइज कर दिया। 45 सेकंड्स में आपका जवाब।
देखिए, ये बात बिल्कुल गलत है। आ, कई बार नोटिस पिछले छः महीनों में Shakurbasti में लगा था और सत्येंद्र जैन जो वहाँ के विधायक हैं उन्होंने उसको रुकवाया। उसके बावजूद इस बार जब ये नोटिस इस बार नहीं लगा और उसके बाद डिमोलिशन की प्रक्रिया इतनी तेजी से की गई, जब तक सत्येंद्र जैन को मालूम पड़ा तब तक वो पहुँचे, तब तक डिमोलिशन का काम पूरा हो चुका था। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मौजूदा एनडीए सरकार का 2014 का खुद का निर्णय, जिसमें कि 2006 से पहले की बनी बस्तियों को नहीं उजाड़ा जाएगा रिहैबिलिटेशन के ऑप्शन विकल्प के बगैर, वो खुद का उल्लंघन जो है रेलवे मंत्रालय ने किया, रेल मंत्री ने किया, जिसकी पुष्टि रेल मंत्री ने खुद अरविंद जी से मीटिंग में कल और आज दोनों दिन करी और इसके बारे में तहकीकात करने की बात करी।
जी
तो ये पूरी तरह से गलत है कि सत्येंद्र जैन को पहले इसके बारे में।
ठीक है, 45 सेकंड्स हो गए, मैं लौटूँगा आपके पास आदर्श। अनिल भारद्वाज, दो सवाल 45 सेकंड में मैं आपका जवाब चाहूँगा। rahul gandhi कितनी ऐसी जगहों पर और जाते हैं जहाँ पर झुग्गियों के लोगों को सताया गया हो, बाहर निकाला गया हो? और जब arvind kejriwal ये बोलते हैं कि rahul gandhi तो बच्चे हैं, उनको राजनीति की समझ नहीं है, तो क्या गलत कहते हैं? अनिल भारद्वाज।
देखिए, <clears throat> राहुल जी बहुत संवेदनशील नौजवान नेता हैं और राहुल जी जब रंगपुरी में इस तरह का डेमोलेशन की कोशिश की गई थी, वहाँ झुग्गियाँ टूटी थी, तब भी राहुल जी वहाँ पे तुरंत पहुँचे थे। और अब भी जैसे ही राहुल जी को ये सूचना मिली, कल ही वो दौरे से आसाम से आए हैं, निश्चित तौर पे उन्होंने ये कहा कि मेरी हमदर्दी और मैं पूरी तरह से गरीबों के साथ हूँ, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की प्राथमिकता गरीब आदमी का घर बसे, ना कि उसका घर टूटे। जिस तरह का डेमोलेशन हुआ, प्रशासनिक कार्रवाई हुई, संबित पात्रा जी कह रहे थे कि अमानवीय है तो कोर्ट ने कहा है तो आपने भी उसको कह दिया। जवाबदेही किसकी तय की इनकी सरकार ने? इनकी सरकार तो ये कह रही है हमने नोटिस दिए हुए थे और नोटिस के अगेंस्ट, नोटिस के साथ साथ भारत सरकार और माननीय सुप्रीम कोर्ट।
ठीक है अनिल जी, 45 सेकंड हो गए, लौटूँगा। उमेश सहगल साहब, मैं आपसे पूछूँगा, आप न्यूट्रल एम्पायर हैं इस पूरे डिस्कशन में, आपके हिसाब से जो कुछ हुआ Shakurbasti में और जिसके बाद जिस तरीके से सियासत हो रही है, कौन गलत है कौन ठीक है? 45 सेकंड।
अब किसी को गलत ठीक नहीं कहा जा सकता ऐसी सिचुएशन में। <clears throat> मेरा तो ख्याल है कि ये एक तरफ से कार्रवाई ठीक है, मगर ओवरऑल ये कार्रवाई गलत है। दिल्ली में बहुत पुरानी पॉलिसी है कि बिना लोगों को रिहेबिलिटेट किए हुए उनकी झुग्गियाँ बस्तियाँ नहीं तोड़ी जाएँगी। तो रेलवेज तो इन चीज़ों को आज तक कभी मानी नहीं है, क्योंकि उन्होंने वो दिल्ली सरकार की या डीडीए की वो नहीं मानती हैं, कहते हैं हम उनकी जुरिस्डिक्शन में नहीं है। मगर जो पॉलिसी है, जो सुप्रीम कोर्ट ने भी ले डाउन की और जो हाई कोर्ट ने भी किया कि आप, ये विंटर और समर की बात नहीं है, कभी भी अगर आप किसी को भी बेघर करते हैं तो उसको कम से कम टेम्परेरी शेल्टर तो दे दीजिए।
जी
टेम्परेरी शेल्टर देने के बाद आप झुग्गियाँ उनकी तोड़िए।
जी, पैंतालीस second.
ये।
Now the debate is open. अब मैं, ठीक है सैगल साहब, मैं सीधा सवाल, पहला सवाल अनिल भारद्वाज, संबित में आऊंगा, आपने हाथ उठाया था। अनिल भारद्वाज, मेरा सवाल आपसे है, rahul gandhi आपने कहा कि वो कल ही असम के दौरे से आए, अगर आपके पास फोन है, इंटरनेट है, नहीं तो मैं तस्वीरें दिखा सकता हूं।
जी। जी।
rahul gandhi कल दिल्ली में थे, rahul gandhi स्ट्रीट फूड मेले के चाट का मजा ले रहे थे और ये तस्वीरें मैंने नहीं डाली हैं, ये rahul gandhi के औपचारिक ऑफिशियल अकाउंट में डाली गई हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल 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 थे, लेकिन नहीं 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 नहीं, सवाल सवाल नहीं नहीं, राहुल जी की तत्परता है, नहीं नहीं, तत्परता है राहुल जी की।
तब rahul gandhi को Shakurbasti की याद नहीं आई? नहीं नहीं नहीं, मेरा सवाल तो सुनिए अभी आप, अभी मेरा सवाल नहीं खत्म हुआ अनिल जी। अनिल जी, आपको rahul gandhi को अगर चिंता थी, सुनिए मेरा सवाल सुनिए, कल आप चाट खा रहे थे तब rahul gandhi नहीं पहुंचते हैं।
राहुल जी को देखिए, हाँ जी जी जी, बिल्कुल चिंता है जी।
दूसरी बात, आज जब rahul gandhi पहुंचते हैं तो वहां धक्का मुक्की, मारपीट, उपद्रव जैसी स्थिति पैदा हो जाती है, उससे वहां रहने वाले जो भी लोग वहां बचे हैं उनको दिक्कतें आती है।
नहीं नहीं, देखिए,
और तीसरा और महत्वपूर्ण बात, जो मेरा सवाल है आपसे, मेरा सवाल अनिल जी है कि आपके लोगों ने वहां कितने लोगों को कैंप टेंट लगाकर रुकवा दिया, कितनी मदद कांग्रेस पार्टी ने कर दी सिवाय राजनीति करने के, क्या किया आप लोगों ने?
नहीं, किन लोगों ने, किन लोगों ने की है ऐसी स्थिति? नहीं नहीं जी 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 मैं जी जी बिल्कुल जिम्मेदारी से मैं ये कह रहा हूं कि पिछले दो दिन से वहां जो खाना दिया गया है वो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं ने और एक एनजीओ है जिसका जय माता कुछ करके एनजीओ है, दो ही संस्थाओं ने, जय माता फाउंडेशन, उसके अलावा लोकल विधायक जो वहां से मंत्री हैं, मैं पूछना चाहता हूं कार्रवाई गलत है या सही है, एक दूसरे के कोर्ट में बॉल को डाल रहे हैं केंद्र सरकार और राज्य सरकार, लेकिन वहां के विधायक ने क्या एक भी व्यक्ति की व्यवस्था की? हमने वहां एक हजार कंबल कल रात को दिए थे, आज दोपहर में वहां एक हजार कंबल वितरित किए हैं। आप उसको रीचेक कर लीजिए, बार बार रीचेक कर लीजिए।
आप लोगों ने तंबू लगा दिया, वहां पे कांग्रेस पार्टी के झंडे लगा दिए और अपना प्रचार कर रहे हैं आप लोग।
हमने वहां दोनों दिन लगातार खाना दिया है और आज भी शाम को हमारा वहां जी बिल्कुल नहीं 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 नहीं, झंडे नहीं लगा दिए, झंडे नहीं लगा दिए।
आप गरीबों के दुख में जाके सिवाय रोटियां सेकने कुछ नहीं कर रहे हैं।
आप, आप सुनिए, आप मेरी बात सुनिए। हमारे प्रदेश अध्यक्ष कल सुबह भी वहां गए थे, कल शाम भी गए थे, हम खुद भी वहां गए थे। और मैं ये कहना चाहता हूं कि हमने सिर्फ वहां राजनीति नहीं की। अगर कोई गरीब आदमी वहां जान चली गई है, अगर वहां से लोग सर्दी में बैठे हैं, तो हमने अपनी जिम्मेदारी एक राजनीतिक पार्टी के तहत वहां निभाई है।
पर rahul gandhi तो कल चाट खा रहे थे, rahul gandhi कल नहीं गए, दिल्ली में थे वो।
हम वहां उनके, उनकी मदद कर रहे हैं सर्दी में।
Shakurbasti उनके घर से 20 किलोमीटर की दूरी के अंदर है।
नहीं नहीं, आप, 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 आप जो देखिए, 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 जो, जो जानकारी आप दे रहे हैं, मैंने उसको, मैंने उस जानकारी पे नहीं, मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारी हमदर्दी, आपने कहा वो पहले कभी गए, मैंने कहा बिल्कुल गए, बिल्कुल गए।
ये मत बोलेगा आपको नहीं पता, कांग्रेस पार्टी के लोग आपसे नाराज हो जाएंगे।
वो, वो रंगपुरी, रंगपुरी के झुग्गियों में भी गए, उन्होंने तब भी ये विरोध किया था, उन्होंने कल भी ये कहा है, आज भी ये कहा है, पहले भी ये कहा है कि कोई भी झुग्गी झोपड़ी, और देखिए नि-, नियम है, आप आप जो जो स्थिति है उसमें जवाबदेही तय होनी चाहिए।
चलिए, आपको लग रहा है rahul gandhi ने, rahul gandhi ने चाट खा के ठीक किया और कल नहीं जाकर,
और मैं पूछना चाहता हूं कि जो आम जनता के प्रतिनिधि बनके दिल्ली की सरकार में बैठे हुए लोग हैं, उन्होंने उन्होंने क्यों नहीं का, कोई कार्रवाई की?
मैं तो यही तो अच्छी बात है आप लोगों की। माफी के साथ अनिल जी, आप अनिल जी मेरी माफी के साथ ये बहुत अच्छी बात है कि आपकी कोई जवाबदेही नहीं है। आप तो सिर्फ राजनीति करने जाते हैं कि यहाँ पे केंद्र की सरकार है, यहाँ पे केजरीवाल जी की सरकार है, हम आप हर जगह यही करते हैं जाके, आप अपने राज्यों में नहीं जाते हैं, आप वही राजनीति करते हैं।
जी नहीं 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 हम हम नहीं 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 हमारी जवाबदेही हम हम तो जनता के साथ हैं, हम तो गरीब आदमी के साथ हैं, हमारा कमिटमेंट है।
आदर्श शास्त्री,
हम बिल्कुल, हमने कभी राजनीति नहीं की, हमने वहां सेवा की है।
अरे कहां सेवा की, सेवा की होती तो आज उन लोगों के दुख दर्द में खड़े होते। संबित पात्रा में आता हूं। आदर्श शास्त्री, मेरा सवाल अब आपसे। आदर्श शास्त्री, जिम्मेदारी से आप भी नहीं बच सकते, ये जिम्मेदारी आदर्श शास्त्री आपकी भी है, आपकी तो सरकार है यहां पर दिल्ली के अंदर।
नहीं, बिल्कुल खड़े हैं हम, बिल्कुल खड़े हैं, पूरी तरह से खड़े हैं। आपका चैनल वहां है, आप चेक करा लें।
आप लोगों ने कितनी मदद की वहां रहने वाले हजारों लोगों की?
देखिए, वहाँ पे जब ये उजाड़ी गई बस्ती, उसके बाद मुख्यमंत्री पहुंचे वहाँ पे, सत्येंद्र जैन वहाँ के विधायक वहीं थे साथ में। वहाँ पे क्योंकि इससे पहले कोई प्रोएक्टिव काम कदम नहीं उठाया प्रशासन ने, दो एसडीएम को सस्पेंड किया गया। वहाँ पे परसों रात से जो टेंट लगे हैं, शौचालयों का प्रबंध है, जो खाने का प्रबंध है, वो सरकार ने, प्रशासन ने किया, पहली बात। दूसरी बात, rahul gandhi जी की ये बात करेंगे तो मैं तो यही कहूंगा कि दो दिन बाद उनको शायद ध्यान आया, नेहरू स्टेडियम में चाट की चुस्की ले रहे थे। आसाम की बात करते हैं, मैं ये समझ नहीं पा रहा हूं कि 48 घंटे लग गए, Shakurbasti दिल्ली के अंदर है, वहां पहुंचने में rahul gandhi को।
नहीं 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 नहीं, आप अपनी बात करिए। अनिल भारद्वाज जी आपकी बात का जवाब दे रहे हैं, वो देंगे भी। आदर्श जी, आदर्श जी आप, आप, आप अपनी बात करिए, मैंने उनसे बात कर ली, मैं आपको मौका दूंगा आपस में कन्फ्रंट करने का।
और, और, और
आप मुझे बताइए, आज आम आदमी पार्टी के नेता वहां पे टोपियां क्यों बांट रहे थे आपकी पार्टी की?
देखिए, इसमें इस
सत्येंद्र जैन खुद जाकर उनके साथ के लोग वहां पे टोपियां बांट रहे बच्चों के अंदर। मेरे पास कैमरे पर शॉट्स हैं। ये राजनीति करने का वक्त है कि उनको शेल्टर देने का वक्त है? आदर्श शास्त्री,
देख, देखिए इसमें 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 राजनीति इसमें राजनीति की कोई बात नहीं है। झुग्गी बस्तियों में जितने जितनी भी आबादी है वो बहुत समय से समर्थक है आम आदमी पार्टी के, और वो समर्थक होने के कारण से अगर वो टोपी पहन के घूम रहे हैं तो इसमें मैं नहीं समझता कोई गलत बात है।
टोपी बांटी जा रही थी आदर्श जी, टोपियां बांटी जा रही थी इस दुख के वक्त में।
इसमें मैं ये जरूर कहना चाहता हूं कि भाजपा की जो सरकार है, जो एनडीए की जो भाजपा सरकार, देखिए टोपी टोपी पहन के आम आदमी पार्टी का कोई समर्थक अगर वहां घूम रहा है तो उसमें तो कोई किसी को रोक नहीं लगाई जा सकती।
टोपी समर्थक घूम नहीं रहा था, टोपियां बांटी जा रही थी।
ये तो साफ नजर आता है कि टोपी टोपी इसलिए पहने थे क्योंकि उनको समझ आ रहा है कि आम आदमी सरकार अकेली सरकार है जो वहां वहां मदद कर रही है झुग्गी वालों की।
पांच पांच आठ आठ दस दस साल के बच्चों को टोपियां पहनाई जा रही थी। I hope कि आप समझते हैं, आप इसको घुमाइए मत आदर्श जी, आप तो सीनियर पढ़े लिखे बहुत एजुकेटेड बहुत समझदार व्यक्ति हैं आदर्श जी।
देखिए ऐसा है, ऐसा है नहीं, इसमें मैं इसमें घुमाने की इसमें घुमा इसमें घुमाने की इसमें घुमाने की कोई बात ही नहीं है। आम आदमी पार्टी के हमारे वॉलंटियर्स वहां मौजूद थे स्थान पे, और आम आदमी पार्टी के वॉलंटियर टोपी पहन के घूम रहे हैं, और बच्चे अगर टोपी मांग रहे हैं टोपी उनको दी तो इसमें मैं नहीं समझता कोई गलत बात है, इसमें कोई गलत बात नहीं है।
तो आपको लग रहा है आप राजनीति नहीं कर रहे, दिल्ली की जनता देश की जनता देख रही। संबित पात्रा संबित पात्रा, हाईकोर्ट ने ज़िम्मेदारी मोटे तौर पर रेलवे पर डाली है।
मैं इसमें दिल्ली की जनता को ये जानना जरूरी है, दिल्ली दिल्ली की जनता को ये जानना जरूरी है कि 2014 के एनडीए के खुद के नियम का उल्लंघन क्यों किया रेल मंत्रालय ने?
आपने भी माना रेलवे ने जो काम किया, गलत काम किया। अब आप रेल मंत्री पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं?
ये अब शांत हो जाए आदर्श जी तो मैं जवाब दूँगा। देखिए, मैंने बड़े स्पष्ट रूप से कहा कि चाहे वो को, एनजीटी कोर्ट का ऑर्डर हो और चाहे एनजीटी कोर्ट ने बिल्कुल सत्य कहा हो कि सेफ्टी के दृष्टिकोण से जमीन खाली होनी चाहिए, 15 मीटर इस साइड, 15 मीटर उस साइड, मगर ठंड के दिनों में जब लोगों को बेघर किया जाता है तो ये दृश्य बहुत ही कष्टदायक होता है और मानवीय दृष्टिकोण जरूर देखना चाहिए, चाहे हम किसी पार्टी के भी हो। कोर्ट ने नोटिस तीनों को इशू किया है और तीनों नोटिस का जवाब बुधवार को देंगे। मगर अभी आप देखिए, आम आदमी पार्टी के आदर्श जी ने एक बड़ी बात कही, आपने छोड़ दिया, मैंने पकड़ा है उसको। प्रोएक्टिव काम नहीं किया प्रशासन ने, इसलिए दो एसडीएम को हमने निलंबित किया। एग्जैक्ट सेंटेंस इन्होंने कहा। प्रोएक्टिव काम क्या था? आप अगर प्रेस कॉन प्रेस news लेटर को पढ़ेंगे तो पाएँगे प्रोएक्टिव काम था कि इनको रिहेबिलिटेट करना।
जी अजय आता हूँ।
प्रशासन किसका है, एसडीएम किसके हैं? arvind kejriwal जी के बाइट को सुनिए। डीएम और एसडीएम मेरे अंतर्गत आते हैं। अगर डीएम और एसडीएम नोटिस पाने के बावजूद इनको रिहेबिलिटेट नहीं कर पाते हैं, 47,000 घर दिल्ली में नरेला इत्यादि में खाली हैं जो झुग्गी झोपड़ी वासियों के पुनर्वसन के लिए पुनर्वसन के लिए बने हुए हैं।
आदर्श शास्त्री जवाब दीजिए। अनिल भारद्वाज हामी में सर हिला रहे हैं।
आपके पास नोटिस था, आपने उन्हें वहां
देखिए ऐसा है, इसमें
आदर्श शास्त्री जवाब दीजिए।
बसाया क्यों नहीं?
संबित जी, सम, सम, संबित जी, संबित जी लगता है प्रोएक्टिव का मतलब जानते नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार तो प्रोएक्टिव किसी काम में है नहीं, बस बस्ती गिराने में है।
नहीं नहीं, मैं तो नहीं नहीं मैं तो अनपढ़ हूं ना, मैं प्रोएक्टिव का मतलब कैसे जानूंगा, आप ही जानते हैं।
मैं इसमें यह बताना चाहता हूं कि यह, ये बताना चाहता हूं संबित जी को, संबित जी, संबित जी आपकी बात मैंने सुन ली, एक बार आप सम, आप सुन लीजिए, आपकी बात मैंने सुन ली। देखिए प्रोएक्टिव ये है कि जब ये झुग्गियां गिराई, तीन महीने से अरविंद जी रेल मंत्री को चिट्ठी लिख रहे हैं कि ये नोटिस आया जा रहा है, ये नोटिस आया जा रहा है। 2006 का सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है कि रिहेबिलिटेशन पहले होना चाहिए, आप इन झुग्गियों को नहीं तोड़, उसका रेल मंत्रालय ने कोई जवाब नहीं दिया।
जी।
उसके बाद जब ये झुग्गियां फौरन तोड़ी गई, उसके बाद फौरन वहां पे टेंट का इंतजाम, शौचालय का इंतजाम, खाने पीने का इंतजाम प्रशासन ने दिल्ली सरकार की किया।
क्या आपके डीएम और एसडीएम को पता था कि झुग्गियाँ तोड़ी जा रही है आदर्श जी?
उसमें भी भारतीय जनता पार्टी की कोई प्रोएक्टिव पोजीशन नहीं रही।
शनिवार की सुबह 11-12 बजे क्या आपके एसडीएम और डीएम को पता था कि झुग्गियाँ तोड़ी जा रही है कि नहीं पता था?
तो इसलिए, इसलिए, इसलिए जी देखिए ऐसा, ऐसा इस तरह के नोटिस पिछले सात महीने में कई बार आ चुके हैं और ये झुग्गी वाले खुद बोल चुके हैं, जिसमें सत्येंद्र जैन ने प्रोएक्टिवली उन, उन नोटिसों को एक्ट करके उनको रुकवाया है।
क्या वहाँ पर, क्या वहाँ पर रेलवे ने दो घंटे पहले नहीं पहुंचकर लोगों में अनाउंसमेंट किया था?
तो इसलिए इस बार, इस बार भी जब वो जानकारी मिली, उसके बाद इससे पहले कि कोई एक्शन होता, रेल मंत्रालय और दिल्ली पुलिस मिलकर ऐसी तेजी दिखाई जैसे कि कोई मतलब कि इतनी तेजी तो शायद किसी और कार्य में नहीं दिखाते वो, जिसमें उन्होंने यहां दिखा के झुग्गियां तोड़ने की कार्रवाई शुरू कर दी।
अजय आलोक अजय आलोक अजय आलोक, आपने हाथ
मैं सिर्फ दो बात कहना चाहूंगा सुमित जी, मैं सिर्फ दो बातें कहना चाहूंगा।
जी अनिल जी
एक अजीब राज्य है दिल्ली, जहां पुलिस अलग है, प्रशासन अलग है।
एक बात तो आप समझिए, वहाँ पुलिस अलग है, प्रशासन अलग है, दोनों में कोहेसिवनेस नहीं है। ये हम पिछले दस महीने से देख रहे हैं, कोहेसिवनेस नहीं है। दूसरी बात आप यहाँ पे कह रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हमने ये किया, ये अमानवीय था। तो भाई जिसने अमानवीय किया, काम किया, उसके खिलाफ आपने क्या किया? कुछ नहीं। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी कह रही है कि हमने इतना राहत पहुँचाया, इतना राहत पहुँचाया। सवाल ये नहीं उठता है कि राहत किसने पहुँचाया। सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये आपदा का जिम्मेदार कौन है? क्यों नहीं राज्य सरकार को कॉन्फिडेंस में लिया गया ये झुग्गियाँ तोड़ने के लिए? और क्यों नहीं जो इस आपदा का जिम्मेदार हो, रेलवे का कोई अधिकारी हो, चाहे स्वयं रेलवे मंत्री क्यों ना हो, क्यों नहीं वो इस्तीफा देते हैं? आप कहते हैं कि सभी लोग राजनीति कर रहे हैं। आप ये बताइए, राजनीतिक दल राजनीति नहीं करेगा तो क्या करेगा वहाँ पे? कोई ब-, दो-, हाँ, सब राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी की तरह तो है नहीं कि राजनीति के अलावा उनको भजन करना भी आता है, तो हमें बाकी दलों को भजन करना नहीं आता है, इसलिए वो लोग गए वहाँ पे, अपनी मदद पहुंचाई जितनी मदद पहुँचा सकती थी।
अरे अजय जी, आप मुझे पता है राजनीति करनी आपकी मजबूरी है, आपकी रोजी रोटी राजनीति है, पर दिल भी तो है, मानवता भी तो है।
लेकिन आज जो भारतीय जनता पार्टी खुद मान रही है कि अमानवीय काम हुआ है, तो जिसने इस अमानवीय काम को किया है कृपया जिम्मेदारी तय करें और उन पर कुछ एक्शन लें।
आप जाके तंबू लगाइए ना, आप जाके रिहेबिलिटेशन बनाइए। संबित पात्रा, रेल मंत्री पर कार्रवाई क्यों नहीं? संबित पात्रा
देखिए, आप दो तीन चीज समझिए, हम लोग थोड़ा सा कभी-कभी डिबेट्स में ना एकेडमिक पॉइंट्स रखना बहुत आवश्यक है। डेवलपमेंट और रिहेबिलिटेशन ये दोनों हाथ में हाथ मिला के आगे बढ़ना चाहिए। आप डेवलपमेंट को अलग छोड़ देंगे।
जी अनिल जी,
एनजी, एनजीटी कोर्ट ने क्या कहा? एनजीटी कोर्ट ने कहा भैया वहाँ पे आप प्लेटफॉर्म बनाइए, वो प्लेटफॉर्म बनाने के लिए जगह है, लोगों के लिए टर्मिनल बनाइए, वो नहीं बनेगा। फिर एनजीटी ने कहा कि आप इतने सुन, मैं मान रहा हूँ, मैं मान रहा हूँ, सुन तो लीजिए, ये 47,000 घर 5 वर्षों से दिल्ली के पास है।
पर यह तरीका थोड़ी था ना, आप खुद मान रहे हैं संबित की गलत किया।
आप पूछिए, यहाँ अनिल भारद्वाज जी बैठे हैं, ये विधायक थे सर, इनसे पूछिए 47,000 घर खाली पड़े हुए हैं कि नहीं? खाली 7,000 घर नरेला में पड़े हुए हैं, खाली खाली पड़े हुए हैं। आप इनसे पूछिए आदर्श जी से, इनको पता था।
अरे तो आप तोड़ देंगे, आप तोड़ देंगे जाके भरी सर्दी में,
सुनिए इनको, इन मैं, मैं नहीं नहीं सो, मैं, मैं आपको तीन चीज बता रहा हूँ सर,
मैं
आप जस्टिफाई कर रहे हैं संबित पात्रा
सुनिए। मैं, मैं मानते हुए कि तोड़ना नहीं चाहिए, नहीं, मैं मानते हुए कि तोड़ना, सुन, सुनिए, सुनिए प्लीज, मैं बीच में नहीं बोल रहा था, मैं सुन रहा था।
इसी को अथॉरिटेरियन रूल कहते हैं सुमित जी, कि एक बार केंद्र सरकार उठी, डंडा चला, झुग्गियाँ टूट गई, इसी को डिक्टेटरशिप कहते हैं।
तीन पॉइंट सुन लीजिए, फिर आप लोग मुझसे पूछिए।
अमानवीय होने के बावजूद भी एक्शन नहीं लेंगे, इसी को
देखिए आ, आप या, ए, यहाँ, यहाँ,
संबित जी,
बेशर्मी कहते हैं।
यहाँ सहगल जी बैठे हैं, यहाँ सहगल जी बैठे हैं, उनसे पूछिए कि क्या
जी।
संबित जी,
दिल्ली स्लम बोर्ड को रेलवे ने 11 करोड़ रुपए 2000 में इन्हीं बस्ती के लिए नहीं दिया था कि आप इनका रिहेबिलिटेशन करिए? मगर इतने वर्षों के बाद भी
अरे दिया था, नोटिस भी दिए थे, मैं तो कह ही नहीं रहा हूँ
दिल्ली जैसे जगह में 11 करोड़
बिल्कुल रिहेबिलिटेशन
ये जरूरी है,
में कितना रिहेबिलिटेशन होगा
क्यों नहीं हुआ?
रिहेबिलिटेशन भी होना चाहिए था, पर रिहेबिलिटेशन नहीं हुआ ना।
संबित पात्रा आप ही बताइए।
सब पैसे खा जाए कांग्रेस, और ये सब सारा पैसा, सारा पैसा कांग्रेस हड़प गई, सारा पैसा, और ये आम आदमी पार्टी वहाँ जाके राजनीति करे,
आपको बात करनी चाहिए थी मुख्यमंत्री से।
तो केंद्र में भी तो कांग्रेस ही
देश में किसी
उमेश सहगल साहब,
थी, आप कहाँ थे केंद्र में?
प्रकार से सही काम ना हो।
एक लास्ट कमेंट लूँगा उमेश सहगल साहब से। हाईकोर्ट कहता है कि Shakurbasti पर कार्रवाई बेहद अमानवीय थी, आपको लोगों की चिंता नहीं है, आपको अपनी गलतियों से कुछ नहीं सीखा है, आपका रवैया बिल्कुल लचर है, आप हमें डिटेल में बताएँ कि कितने घर गिराए गए।
संबित पात्रा जी,
ये हाईकोर्ट के ऑब्जर्वेशन है आज के, जो आप जो बाकायदा अजय माकन साहब पहुँचे थे। उमेश सहगल साहब, अगर दिल्ली में सैंतालीस हजार मकान खाली पड़े हैं, जो कि संबित पात्रा कह रहे हैं, तो रिहेबिलिटेशन का काम क्यों नहीं हुआ? किसकी कमी रह गई? क्या आम आदमी पार्टी राजनीति कर रही थी?
नहीं, मैं राजनीति की बात नहीं कर सकता हूँ। सबसे पहली तो ये चीज़ है कि आपने वहाँ जाके एसडीएम को सस्पेंड कर दिया।
देखिए ऐसा है,
एसडीएम को सस्पेंड करने की क्या जस्टिफिकेशन है? जब आप चिट्ठियाँ लिख रहे थे रेलवेज को कि आप ये डिमोलिश मत करिए, अब साथ ही में एसडीएम को इंस्ट्रक्शन दे देते और पुलिस कमिश्नर को भी लिख देते कि आप जब तक कोई रेलवे से हमें जवाब नहीं आता तो आप कोई एक्शन नहीं लेंगे। वो क्यों नहीं किया गया? अब आपने जब इंस्ट्रक्शंस दी नहीं, आपकी चिट्ठी गई रेल मिनिस्टर को, एसडीएम को क्या पता या एडीएम को क्या पता? अब एडीएम को किस बात का सस्पेंड कर दिया? मैं सबसे बड़ा अनजस्टिफाइड इनह्यूमन एक्शन मानता हूं कि अफसरों के ऊपर एकदम बाज गिर जाती है, चाहे कुछ हो या ना हो। आप रात को दो बजे गए, आप रात के तीन बजे गए, आप कितने बजे गए, अफसर क्या करें उसमें?
जी जी,
अगर आपने एक एक्शन गलत लिया तो ठीक है, आपके ऊपर एक्शन होना चाहिए, बट आपकी कौन सी इंस्ट्रक्शन उन्होंने डिसोबे की हैं? आपकी ये इंस्ट्रक्शन है कि सारी अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन हटा ली जाए।
right, you got a point Sehgal साहब, आपने बहुत वैलिड पॉइंट उठाया, मुझे वाइंड अप करना है, लेकिन मैं डिबेट एक आंसर एक आंसर लूंगा मैं आदर्श शास्त्री का।
एक रेलवे आती है, उनको कोर्ट का ऑर्डर दिखाती है और कंस्ट्रक्शन हटा रही है। अब आप अफसरों को, अफसरों।
आदर्श शास्त्री, क्या एसडीएम एडीएम को बताया गया था, इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे, या सीधे उनको बलि का बकरा बना दिया गया? लास्ट क्वेश्चन,
देखिए उसको देखिए इसमें इसमें एसडीएम की लापरवाही ये है कि जब इस तरह का कोई एक्शन लिया जा रहा था उस अर्जेंसी को कम्युनिकेट करना प्रशासन को, मुख्यमंत्री को, मंत्री को, एसडीएम का काम है, उसने उस काम में शायद लापरवाही की, इस वजह से उसको सस्पेंड किया गया।
क्या एसडीएम एडीएम को चिट्ठियां लिखी थी मुख्यमंत्री ने
और मैं समझता हूं बिल्कुल ये ठीक एक्शन था। साथ में मैं आपको ये बताना चाहता हूं, अगर अगर मुख्यमंत्री ने कई चिट्ठियां लिखी हैं रे, रेलवे मंत्रालय को, जिसकी जानकारी जो डूसिप के माध्यम से एसडीएम प्रशासन के पास होनी चाहिए।
कि इनको रिहेबिलिटेट कराया जाए? एसडीएम एडीएम को, एसडीएम एडीएम को,
साथ साथ में बिल्कुल, और साथ में मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर ऐसा नहीं होता, छप, देखिए 26 नवंबर को ऐसे ही एक झुग्गी क्लस्टर को रिहेबिलिटेट किया गया था, 600 झुग्गियों को नांगलोई शिफ्ट किया गया, आज तक कोई उसमें सवाल नहीं उठ के आया।
एसडीएम एडीएम को रिहेबिलिटेशन के लिए इंस्ट्रक्शन दिए गए।
अगर जानकारी पूरी दी जाती, डूसिप के माध्यम से रिहेबिलिटेशन होता।
ठीक,
यही चीज सुप्रीम कोर्ट कह रहा है, यही चीज एनडीए की सरकार ने 2014 में खुद कही है।
चलिए ठीक, चलिए शुक्रिया सभी मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगा। मैं, मैं वक्त की कमी है यहाँ पर। Shakurbasti पर आपने देखा कि किस तरीके से दिल्ली में इस वक्त गरीब के नाम पर राजनीति जमकर चल रही है। ट्विटर पोल हमारा यही था कि Kya Delhi Main Shakurbasti walon ka madadgaar banne ki siyasi jang gareebon ka mazaak hai? नब्बे फीसदी दर्शकों ने हाँ में जवाब दिया है, दस ने ना में जवाब दिया है।